हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi 9 Power के कॉल रिकॉर्डिंग के बारे में कि अगर आप लोगों के फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग शो नहीं कर रहा है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, तो देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों का एक छोटा सा डाउट यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि हमें यहाँ पे गूगल डायलर में कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को नहीं मिलता। दूसरे फ़ोनों की बात करें वहाँ पे मिल जाएगा, बट Xiaomi के Redmi 9 Power में हमें देखने को नहीं मिलता। ओके, तो यहाँ पे आप लोग ढूंढ भी लेंगे तो यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग देखने को नहीं मिलता, ठीक है ना। तो ये तो जो डाउट है ना आप लोग का, देखिए ये डाउट हम क्लियर कर दिए कि यहाँ पे हमें कॉल रिकॉर्डिंग देखने को नहीं मिलता। ओके, एंड कॉल रिकॉर्डिंग कहाँ पे मिलता है हमें मैनुअल तरीके से हम कर सकते हैं जब हम किसी को कॉल लगाएंगे। ओके, अब यहाँ पे भी क्या दिक्कत है कि देखिए जब आप लोग किसी को कॉल लगाते हैं तुरंत में रिंग जाता है ना, तो उस टाइम पे कॉल को हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते। कॉल रिकॉर्डिंग कब इनेबल होता है? जब अगला वाला पर्सन कॉल को रिसीव करेगा, आप लोग के बीच में बात होती है, तब जाके ये जो रिकॉर्डिंग का फीचर रहता है ना वो इनेबल होता है और आप लोग तब कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओके, तो जब आप लोग का कॉल रिसीव होगा तब आप लोग कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड बेसिकली इस वीडियो में ज़्यादातर यूज़र्स का डाउट ही था जो कि हमने क्लियर कर दिया है। ओके, एंड अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हमें इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। अगर आप लोग का टॉपिक स्ट्रॉन्ग रहेगा तो हम उस टॉपिक के ऊपर पर्टिकुलर वीडियो भी बना देंगे। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.